हेलो फ्रेंट्स वैलकूम बेक टू माई चैनल फ्रेंट्स आज मैं आपको एक ऐसा नुसका बताऊंगी जिस पी आप इनो की साहता से अपने पूरे सरीर के काले पन सी हमेशा के लिए चुटका रहा है पासकते हैं और अपने फुल बोडी यानि की पूरे सरीर को गोरा कर सकत हैं इसके साथ साथ ये आपके घूटने और कोणी पर जमे काले पन को भी दूर कर देगा जानिये कैसे आप इनो की साहता से अपने सरीर के रंग को गोरा कर सकते हैं और वहाँ पर जमी गंदगी और मैल से हमेशा के लिए कैसे चुटका रहा पासकते हैं तो चलिये शुरू जो करते हैं आज के इस नुस्के को सबसे पहले आपको लेना होुगा एक क्लीन पाउल, अब आपको इसमें एड़ करने के बाद आपको लेना होगा नीमबू कर स्गाविक आपको इसमेंrant करना होगा आपको इसमें एक निम्बू का रस एड़ करना होगा मैं यहाँ पर बड़े साइज का निम्बू यूज़ कर रही हो तो फेंट्स इसमें मैं आधा निम्बू का रस ही एड़ करूँगे देखिए फेंट्स इसमें कितना सारा निम्बू का रस निकल चुका है अगर आपके पाद छोटे साइज का नीमभू है तो आप इसमें एक नीमभू करस एड़ कीजिए इसके बाद आप इन दोनों चीजों को अच्छे से मिक्स कर लीजिएगा देखिए अच्छे से मिक्स हो चुका है अग आपको इसमें एड़ करना होगा इनो को आपको इसमें एक इनो का पूरा पैकिट एड़ करना होगा इस तरह से अब पूरे इनो के एक पैकिट को एड़ कर दीजिए और देखिए इसमें कैसे जाग बनने शुरू हो गए हैं आप इसे अच्छे से मिक्स कीजिएगा जब इसके जाग थोड़े कम हो जाएंगे तो इसका यूज करना होगा इसका यूज आपको कैसे करना है आपको फेंट कोटन की सायता से इसे अपने काले एरिया वाली जगहा पर लगाना होगा चाहे आप इसका यूज अपने हातों पर करें पैरों पर करें घुटनों पर करें कौनी पर करें या फिर गर्दन पर करें य जिससे आपका मैल तेजी से एक ही बार में हमेशा के लिए साफ हो जाएगा, आपको वहाँ पर उस एरिया को जादा रगड़ने की जादा जरूरत नहीं पड़ेगी, मात्र एक बार के यूज से ही आपके सारे कालेपन को हमेशा के लिए दूर कर देगा, अगर आप भी अपने सरीर के रंग को तेरी से गोरा करना चाहते हैं, तो एक बार इस नुस्खे का जरूर यूज करके देखिए, कि ये आपको कैसे फाइदा दिलाता है, और कैसे आपके सरीर के रंग को गोरा कर देगा, जैसे आपके चैरे का रंग गोरा है, तो आप इसका यूज की जो अपने सरीर के रंग को गोरा बनाईए तो ये था आज का मेरन उसका आज के वीडियो में इतना है अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कमेंट शेयर कीजिए